आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत Video Solution पाओ। Download now.
Hello student, आज का जो क्वेश्चन है यहाँ पे हमें बोला है कि जो reductive ozonolysis है एक एल्कीन का, वो आपको क्या दे रहा है, butanone and propanal. Write the structure of alkene and give the IUPAC name. Basically ये आपको कह रहा है कि आपके पास कोई एल्कीन है, आपके पास क्या है, कोई एल्कीन है जिसका जब क्या कराया, reductive ozonolysis कराया, जिसका आपका ने क्या कराया, reductive ozonolysis कराया, आपको यहाँ क्या प्रोडक्ट मिल रहा है, propanal, यानी कि C H three C H two C double bond O H इस तरीके से, क्योंकि propanal में हमारे तीन कार्बन होते हैं, ये मेरा क्या है, propanal. एंड आपको यहाँ पे जो दूसरी स्पीशीज मिल रही है वो आपको क्या मिल रही है यहाँ पे, butanone. दूसरी स्पीशीज आपको क्या मिल रही है, butanone. तो butanone में आपका क्या होता है, सी डबल बॉन्ड ओ इस तरीके से होता है, और इधर दोनों साइड सब्स्टिट्यूएंट होते हैं। तो यहाँ पे आपका, आपका क्या होगा इस तरीके से, यहाँ आपका सी एच थ्री एंड ये मेरा C H two C H three. Basically यहाँ पे आपके पास कितने कार्बन होंगे, चार, butanone है तो one two three four, four carbon हो गए आपके। अब हमें क्या बताना है, यहाँ पे एल्कीन बताना है कि कौन सा होगा। तो देखो आप बेसिकली अब इसको मैं एक बार यहाँ पे सेपरेटली इस तरीके से लिखती हूँ और हम इसको कैसे सॉल्व करते हैं वो मैं आपको बताऊंगी। यहाँ पे ये आपने लिखा एंड यहाँ पे आपने क्या लिखा, ओ डबल बॉन्ड सी, ये इस कार्बन पे आपका क्या है, एक मिथाइल, यहाँ पे मेरा सी एच टू है एंड सी एच थ्री। अब आपको जब यहाँ पे एल्कीन बतानी होती है तो बेसिकली हम क्या करते हैं, यहाँ पे जो ये हमारे दो ऑक्सीजन ग्रुप हैं इनको हम हटा के ड-, इन कार्बन कार्बन के बीच में डबल बॉन्ड बना देते हैं। तो देखो आपका यहाँ क्या हो जाएगा, C H three C H two, ये आपका क्या है सी एच, यहाँ पे डबल बॉन्ड हो गया आपका सी, ये आपका डबल बॉन्ड ये हो जाएगा सी एच, एंड इसके ऊपर साथ आपका क्या है, यहाँ पे आपका हाइड्रोजन नहीं होगा क्योंकि यहाँ पे हमारा एक मिथाइल ग्रुप भी है, यहाँ पे हमारा एक मिथाइल ग्रुप भी है। तो यहाँ पे अब आपका ये क्या हो गया सी, यहाँ आपका सी एच थ्री एंड इसके साथ आपका क्या लगा है C H two C H three, इस तरीके से ये आपका सी एच थ्री है। तो ये आपको क्या मिल गई यहाँ पे, एल्कीन मिल गई है। आपको क्या मिली, एल्कीन मिला। अब अगर आप इसको क्रॉस चेक करना चाहते हो तो आप देख सकते हो, अगर आप इसको ब्रेक करो, अगर इस डबल बॉन्ड को ब्रेक करो तो आपको यहाँ पे एक डबल बॉन्ड ओ मिलेगा, तो वो आपका वन टू थ्री यानी propanal हो जाएगा। और यहाँ पे अगर आप ब्रेक करोगे तो आपको C H three C double bond O C H two C H three यानी butanone मिलेगा। तो यानी कि ये एल्कीन हमारा करेक्ट है। हमें कुछ नहीं करना होता इसमें, हम बेसिकली जो हमारे ये दो ऑक्सीजन होते हैं इनको रिमूव करके हमें क्या लगाना होता है, इन दोनों को रिमूव करके हमें कार्बन कार्बन डबल बॉन्ड बना देना होता है। अब यहाँ पे अगर मैं इसकी नेमिंग करूँ, अब मैं यहाँ पे इसकी नेमिंग करूँ तो देखो हमें नेमिंग करते वक्त क्या ध्यान रखना चाहिए कि हमारा जो सब्सटीट्यूएंट है उसको क्या मिले, लोएस्ट प्रायोरिटी मिले। अब आपका सबसे पहली चीज़ आपको लॉन्गेस्ट चेन चूज़ करनी होती है। आपको क्या करनी होती है, लॉन्ग चेन लेनी है। तो यहाँ पे आपकी जो ये चेन है स्ट्रेट, ये लॉन्गेस्ट होगी, one two three four five six carbon की, ये आपकी सबसे लॉन्गेस्ट हो गई, तो आपको यही लेनी है। अब अगर मैं यहाँ से नंबरिंग करूँ तो मेरा वन टू थ्री फोर, five six तो मेरा जो सब्सटीट्यूएंट है ये ये फोर्थ पे आ रहा है और आपका डबल बॉन्ड थ्री पे। और यहाँ पे करूँ अगर तो मैं वन टू ये मेरा थ्री और ये मेरा फोर फाइव सिक्स तो हमें जो सब्सटीट्यूएंट है उसको लोएस्ट पे रखना होता है तो हमारा ये हो जाएगा। यहाँ पे अगर मैं देखूँ, यहाँ पे अगर हम देखें तो ये हमारा लोएस्ट पे आ रहा है और यहाँ पे आपका डबल बॉन्ड भी आ रहा है, थ्री पे आपका डबल बॉन्ड भी आ रहा है और ये भी आ रहा है। तो हमारी नंबरिंग इस तरीके से होगी, हमारी इस one two three four five six तो आप इसको क्या लिख सकते हो यहाँ पे, आपका थ्री पे क्या है, मिथाइल, तो हम लिख देंगे थ्री मिथाइल एंड ये आपकी छः कार्बन की है तो हमारा हेक्स और आपका थ्री पे क्या है, डबल बॉन्ड, तो उसके लिए हम क्या लिखते हैं, ईन, हेक्स थ्री ईन। ये इसका क्या हो जाएगा आपका IUPAC नेम हो जाएगा, ये इसका क्या हो जाएगा IUPAC name three methyl hex three ene. तो ये हमारा इसका आंसर आ जाएगा, ठीक है। Okay guys, thank you.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।